क्या सच में नासा को मिला राम मंदिर में कुछ? आइए मिलकर सबसे बड़े रहस्य को उजागर करें। भारत के अयोध्या में स्थित राम मंदिर अत्यधिक सांस्कृतिक और धार्मिक महत्व रखता है। यह हिंदू धर्म में पूजनीय देवता भगवान राम का जन्मस्थान माना जाता है। हाल ही में ऐसी अफवाहें फैल रही हैं कि नासा ने राम मंदिर में एक अभूतपूर्व खोज की है, लेकिन वास्तव में उन्हें क्या मिला? नासा के वैज्ञानिकों ने पुरातत्वविदों के साथ मिलकर राम मंदिर स्थल पर व्यापक अध्ययन किया और जो उन्होंने उजागर किया वह सचमुच असाधारण था। उन्होंने प्राचीन कलाकृतियों और नक्काशी की एक श्रृंखला की खोज की जो मंदिर के इतिहास और भगवान राम से इसके संबंध की गहरी समझ प्रदान करती है। अत्याधुनिक तकनीक का उपयोग करके नासा के वैज्ञानिक इन कलाकृतियों का विस्तार से विश्लेषण करने में सक्षम थे। निष्कर्ष सचमुच आश्चर्यजनक थे। प्रमुख निष्कर्षों में से एक मंदिर की वास्तुकला के भीतर उन्नत खगोलीय ज्ञान की उपस्थिति थी। इससे पता चलता है कि प्राचीन सभ्यताएं खगोलीय प्रेक्षणों में पारंगत थीं। नक्काशी में खगोलीय पिंडों के सटीक संरेखण को दर्शाया गया है, जो दर्शाता है कि राम मंदिर के निर्माताओं को खगोल विज्ञान की गहरी समझ थी। इसके अलावा कलाकृतियों ने उन्नत गणितीय अवधारणाओं के लिए एक लिंक का खुलासा किया। जटिल ज्यामितीय पैटर्न और अनुपात पाए गए, जो मंदिर के निर्माण में उल्लेखनीय सटीकता को दर्शाते हैं। खोज से पता चलता है कि प्राचीन भारतीय गणितज्ञों के पास अपने समय से कहीं अधिक ज्ञान था, जो उनकी क्षमताओं के बारे में पिछली धारणाओं को चुनौती देता था। एक और दिलचस्प पहलू विभिन्न संस्कृतियों के तत्वों की उपस्थिति। इससे पता चलता है कि मंदिर का निर्माण सांस्कृतिक आदान प्रदान से प्रभावित था, जो वैश्विक विरासत स्थल के रूप में इसके महत्व पर बल देता है। राम मंदिर में नासा द्वारा की गई खोज हमें हमारे अतीत के रहस्यों को खोलने और प्राचीन सभ्यताओं के पास मौजूद उन्नत ज्ञान को समझने के करीब लाती है। इस आकर्षक यात्रा में आज हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद। दुनिया भर से अधिक दिलचस्प खोजों और अंतर्दृष्टि के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।